Hello students, lesson eight Birbal and the cooking pot. ये जो लेसन नंबर एट है, ये एक एक्ट है जिसके कैरेक्टर्स जो कि इसमें किरदार हैं, जो भी रोल प्ले किया है वो हैं अकबर जो कि किंग हैं, Birbal जो कि मिनिस्टर हैं, कोर्टियर्स माने दरबारी, वॉशरमैन एक धोबी है, ड्रमर है जो ड्रम बजाते हैं, मैसेंजर हैं जो मैसेज लाते हैं, और धोबी का बच्चा है और कुछ पीपल हैं, और वॉशरमैन की वाइफ है यानी कि धोबी की वाइफ है। तो ये इसमें कैरेक्टर्स हैं जो कि हमारी स्टोरी में होंगे। तो स्टार्ट करते हैं सीन वन से। सीन वन क्या है? सुबह सुबह का समय है और राजा का जो बड़ा सा महल होता है उसे पैलेस बोलते हैं। पैलेस की बैल्कनी में राजा अकबर Birbal के साथ टहल रहे हैं और उनकी बैल्कनी के सामने बहुत बड़ी एक नदी है। तो वो आपस में कुछ बात कर रहे हैं, वो इस बैल्कनी में दोनों टहल रहे हैं। ओके चिल्ड्रन, सो अकबर बोलते हैं Birbal से, Birbal, I have heard that the water in this river is very cold, is it true? Birbal, मैंने सुना है कि इस नदी का पानी बहुत ठंडा है, क्या ये सच है? तो Birbal बोलते हैं यस योर मैजेस्टी, जी हाँ महाराज। अकबर बोलता है if any man could stand in this water for one whole night would he die? अगर एक रात पूरी रात कोई आदमी इस पानी में खड़ा रहे तो क्या वो मर जाएगा? Birbal कहते हैं सर्टेनली योर मैजेस्टी, शायद हाँ महाराज। No ordinary man could survive, survive means जी सकता है, दिस कोल्ड, इतने ठंडे पानी में कोई आम आदमी नहीं जी सकता, means really the water is cold. Akbar thoughtfully stroking his chin, सोचते हुए अपनी चिन को जाते हुए बोलते हैं, अपनी चिन पे ऐसे हाथ मारते हैं, स्ट्रोक करते हैं। हम्म, well here is my chance to test the strength of the common man in his kingdom. Strength होती है पावर। मैं अपने, अपने राज्य के कॉमन मैन की पावर जानना चाहता हूँ, क्या उसमें इतनी पावर है कि वो इस नदी के पानी में पूरी रात खड़ा रहे, जो कि बहुत ठंडा पानी है। द एम्परर विस्पर्स, विस्पर माने कान में कुछ फुसफुसाना, Birbal के कानों में कुछ धीरे से कहते हैं राजा। Birbal so surprise and then nods, nod होता है गर्दन हिलाना। Birbal थोड़ा चौक से जाते हैं और फिर वो गर्दन हिलाते हैं। तो ये सीन वन में अकबर और Birbal के बीच की बात थी। अब सीन टू आता है। सीन टू होता है दोपहर का समय है, उसी दिन की दोपहर है। अ, श-, शहर के बीच में एक ड्रमर जोर जोर से अपना ड्रम अनाउंस करता है और चारों तरफ उसके लोग इकट्ठा हो जाते हैं। ड्रमर कहता है जोर से, listen listen, the great emperor Akbar's reward. Reward होता है इनाम। महाराजा अकबर का इनाम के बा-, के इनाम के बारे में सुनो, वो एक इनाम देने वाले हैं।
Anyone who can stand for one whole night in the river near the palace would be richly rewarded. तो वो ड्रमर ये अनाउंस करता है कि जो कोई भी पूरी एक रात तक रिवर के पानी में, जो कि पैलेस के पास रिवर है, उस पानी में पूरी एक रात तक खड़ा रहेगा, उसे बहुत भारी इनाम दिया जाएगा। ऑन द पेवमेंट्स, रास्ते में फुटपाथ पे लोग रुक गए और रुक कर बातें करने लगे एक्साइटेडली। और क्या बोल रहे हैं लोग? इम्पॉसिबल, भाई बिल्कुल नामुमकिन है। Who will, who will do it, कौन कर सकता है इसे? हाँ, क्या हम करें, तुम करो? टू रिस्की, ना ना ना, बहुत रिस्की है। अ पुअर वॉशरमैन, वहीं पे एक गरीब गरीब सा वॉशरमैन था, वो अपनी वाइफ के कान में कुछ कहता है, विस्पर करता है, धीरे से कुछ कहता है। वॉशरमैन कहता है, this is a good chance, if I get this reward we can live well. वो बोलता है अपनी वाइफ से, ये बहुत अच्छा मौका है, अगर मुझे ये इनाम मिल गया तो हम बहुत खुशी खुशी जी सकते हैं। वाइफ बोलती है, no, I don't want that, you will freeze to death and I will be left alone to cry. नहीं नहीं, मुझे ऐसा कोई इनाम नहीं चाहिए, तुम तो ठंड में जकड़ जाओगे और मर जाओगे और मैं रोती रह जाऊँगी तुम्हारे पीछे, मुझे ऐसा कोई इनाम नहीं चाहिए। तो वॉशरमैन कहता है, don't worry, nothing will happen to me, मुझे कुछ नहीं होने वाला, चिंता मत करो। After all I wash clothes in the cold water of the river every day, मुझे तो आदत है, मैं तो रोज ही पानी में कपड़े धोता हूँ, तुम चिंता मत करो, मुझे कुछ नहीं हो पाएगा। तो वॉशरमैन रेडी हो गया पानी में खड़े होने के लिए, चैलेंज उसने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। अब सीन थ्री में क्या होता है, it is night and washerman is standing in the middle of the river. रात हो रही है और वॉशरमैन नदी में खड़ा है। The reflection of the lights, राजा के दरबार में जो लाइट जल रही थी उसका रिफ्लेक्शन, परछाई जो है वो पानी में आ रही थी। Some people came and look at him, shake their heads and go away. Some people से, और कुछ लोग आ भी रहे हैं, उसे देखते हैं उसको, वॉशरमैन को, और चले जाते हैं और कहते हैं अरे यार ये कैसे खड़ा है। एक मैन कहता है, poor man, he will die before the night is out. अबे यार ये क्या कर रहा है, रात ख़त्म होने से पहले ये मर जाएगा, इतने ठंडे पानी में खड़ा है। दूसरा आदमी कहता है, फुलिश, ये क्या बेवकूफ़ी है, ये क्या कर रहा है, चलो इसके लिए प्रे करते हैं, काश ये जीवित रह जाए, मीन्स बहुत ठंडा है पानी। सीन फोर, सीन फोर होता है, अगले दिन सुबह हो गई, वॉशरमैन जिंदा है, अलाइव मीन्स जिंदा है, well and walks out of the river, ठीक है, और रिवर से बाहर आता है। और पीपल बोलते हैं shouting and clapping with joy, शोर मचा रहे हैं और तालियाँ बजा रहे हैं, खुश हो रहे हैं, thank God he is alive, भगवान का शुक्र है वो अभी तक जिंदा है। Lucky man to get the reward, चलो ये कितना लकी निकला, चलो इसे कुछ इनाम मिलेगा।
Wife greets her husband with relief wife अपने हस्बैंड से मिलती है। Oh I was so worried about you मैं तुम्हारे लिए कितनी चिंतित थी, उसका बेटा बोलता है। Father you are so brave will the emperor reward you now पापा, आप कितने बहादुर हो। क्या महाराजा आपको इनाम देंगे? Washerman yes of course didn't I pass the test हाँ हाँ क्यों नहीं? मैंने क्या वो टेस्ट पास नहीं किया? ज़रूर देंगे। अब सीन फाइव में होता है राजा के दरबार में राजा जो है वो थ्रोन पे बैठे हुए हैं। थ्रोन क्या होता है? राजा का सिंहासन। Birbal उनके पास खड़े हैं, कुछ दरबारी हैं और कुछ गार्ड हैं पैलेस के। ठीक है, वॉशरमैन आता है अपनी वाइफ के साथ और राजा के आगे सिर झुकाता है। अकबर बोलते हैं, हम बहुत खुश हैं with you young man, you have proved your strength, तुमने अपनी हिम्मत दिखा दी, अपनी ताकत दिखा दी। कम टेक द रिवॉर्ड, आओ अपना इनाम ले जाओ। और एक आदमी एक सिल्वर की ट्रे, एक ट्रे लेके आता है जिसमें कॉइन्स ही कॉइन्स भरे हैं। सिल्वर ट्रे लेके आता है, उसमें कॉइन्स भरे हैं। As Akbar is about to give the coins to the washerman, और जैसे ही अकबर एक मुट्ठी भर के कॉइन्स वॉशरमैन को देना चाहता है, एक कोर्टियर बोल देता है, your majesty this man does not deserve the reward. Deserve माने ये आपके इनाम के लायक नहीं है, रुक जाइए महाराज, ये इनाम के लायक नहीं है। For the water was not really cold, क्योंकि पानी तो ठंडा ही नहीं था। आपके जो दरबार की लाइट है वो तो रिफ्लेक्शन सारा पानी में जा रहा था और पानी तो गर्म हो गया था। अकबर सोचता है, हाँ भाई ये तो कह रहे हो सही बात, तुम्हारे पास तो एक पॉइंट है, ये बात है तो इसके इनाम का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। The washerman goes away sadly with his family. The jealous courtier smiles wickedly, और वो जो जेलस कोर्टियर था ना वो हंसता है, मुस्कुराता है। और Birbal looks very upset and angry, लेकिन Birbal तो बहुत विटी है, बहुत समझदार हैं, वो सारी बात समझ जाते हैं और उन्हें थोड़ा गुस्सा भी आ जाता है। अब सीन सिक्स में क्या होता है, अगले दिन की बात है। The next day at Akbar court Birbal seat is empty, Birbal की जगह खाली है। अकबर पूछते हैं, आज पहली बार Birbal इतना लेट हो गए कोर्ट के लिए? अरे मैसेंजर तुम जाओ और जाके पता करो, उनकी एब्सेंस का रीज़न पता करो कि वो आज क्यों नहीं आए, Birbal कहाँ हैं? मैसेंजर अपना सर झुकाते हैं और चले जाते हैं। मैसेंजर बोलते हैं, your majesty the minister is in house, राजा जी वो तो अपने घर में हैं। He says, और उन्होंने कहा है, Birbal ने कहा है कि वो अपना खाना बना रहे हैं और खाना बनने में थोड़ा देर लगेगी। तो राजा गुस्सा हो जाते हैं, कहते क्या बकवास कर रहे हो, what nonsense, how can food take so long to cook, इतना देर कैसे लग सकती खाना बनाने में, मैं खुद जाता हूँ और खुद देख के आता हूँ कि आखिर वो कौन सा खाना बना रहे हैं और उसे कितनी देर लगेगी। The emperor gets up and walks quickly followed by some more courtiers and guards. राजा खुद चले जाते हैं।
ठीक है, सीन सेवन में क्या होता है, Birbal is sitting near a fire. एक सीन है, सीन सेवन में क्या होता है, Birbal जो है वो नीचे ज़मीन पर बैठे हैं और दूर उन्होंने एक ब्रांच पर, ट्री की ब्रांच पर एक cooking pot को लटका रखा है और नीचे आग लगा रखी है। और जैसे ही राजा आते हैं, Birbal rises up and bows to him. Birbal उनको सर झुकाकर कहते हैं, आदर देते हैं। अकबर बोलते हैं, Birbal ये क्या पागलपना कर रहे हो, नीचे लगी हुई आग तुम्हारे ऊपर रखे हुए खाने को कैसे पका सकती है? तो Birbal कहते हैं, उनकी आंखों में एक चमक सी आ जाती है। Birbal कहते हैं, अरे महाराज, उसी तरह जिस तरह आपकी पैलेस की लाइट इतने दूर खड़े हुए वॉशरमैन के पानी को गर्म कर सकती है और उसे गर्मी पहुंचा सकती है। तो अकबर हंस जाते हैं और समझ जाते हैं कि मेरे समझदार और होशियार Birbal ने अपनी समझदारी दिखाकर ये प्रूफ कर दिया है कि the river water was not really cold. ये था सीन सेवन। अब सीन एट में क्या होता है, next day the washerman and his family are present at Akbar's court. Akbar hands the tray of coin to Birbal, who gives it to the washerman. The family cheer and clap. The washerman smiles and bows before the emperor. अगले दिन राजा ने दरबार में उसे बुलाया, वॉशरमैन को और उसकी फैमिली को, और उसको पूरी की पूरी ट्रे दे दी, Birbal को दे दी और Birbal ने वॉशरमैन को दे दी और उनकी फैमिली बहुत खुश हो गई और वॉशरमैन मुस्कुराया और अपने राजा को सर झुकाकर वो इनाम लेके चला गया। सो, सच्चाई की हमेशा जीत होती है, लेकिन हमें अपने डिसीजंस जो है वो बहुत सोच समझ के लेने चाहिए। So this was the moral of the story. I hope you have understood it. Don't forget to like my video and subscribe the channel and share my videos among your friends. Bye bye.